सुबोध कांत सहाय कांग्रेस पार्टी के एक ऐसे नामचीन चेहरे, फिलहाल सबसे पहले उनसे ही मुखातिब होते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे हजारीबाग की धरती पे आपका आगमन हुआ है दोबारा से।
नमस्कार।
यहाँ के लोकसभा चुनाव को लेकर के क्या रणनीतियां कांग्रेस ने जो है बनाई हैं?
देखिए, ये हमारा सीट है गठबंधन में, आ, इसलिए हम लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं। हजारीबाग लोकसभा का अच्छी तैयारी हो रही है। यहाँ संगठन के कर्ता लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ तीन तीन हमारे विधायक रहे हैं यहाँ से। तो ऐसी स्थिति में हम निश्चित तौर पे इसको एक सशक्त संगठन के माध्यम से चुनाव जीतेंगे।
सुनने में आ रहा है राहुल गांधी का आगमन हो रहा है झारखंड की धरती पर, कब तक और कितने दिनों के लिए?
डेट अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन चार पाँच छः में किसी दिन वो झारखंड प्रवेश करेंगे।
लाभदायक कितना होगा सर?
लाभदायक तो ये है कि संवाद वो देश भर में कर रहे हैं। पिछले कन्याकुमारी से कश्मीर तक उन्होंने साढ़े तीन हजार किलोमीटर चले, अब छः हजार किलोमीटर क्या कर रहे हैं। तो रास्ते में लोग संवाद ही कर रहे हैं। हमारा कैंपेन का ये तरीका है, लोगों से मिल के संवाद करना। भाजपा का है कि भावना से खेलना।
भविष्य को लेकर के क्या सोचे हुए हैं, मतलब चुनाव को लेकर दावेदारी पक्की है?
इंडिया गठबंधन मजबूत शख्सियत पार्टी विकल्प बन के उभर रही है और देश में संविधान की रक्षा होगा, बेरोजगारों को हक मिलेगा, महंगाई पे अंकुश लगेगा।
राम मंदिर का कल 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है। कई लोग इस चीज को तो जान रहे हैं, उल्लास भी है सभी के मनों में। इसके बारे में वो अपने इतिहास के बारे में कुछ बताएं।
नहीं, देखिए, बेसिकली जब 89 में गवर्नमेंट बना बीपी सिंह का, तो निश्चित तौर पे उसमें सब लोग थे जो लाइक माइंडेड थे और उन सबके मन में था कि अयोध्या के विवाद का कोई हल निकले। होम मिनिस्ट्री में मैं मिनिस्टर था, तो ऑब्वियस ही जिम्मेवारी हमारी ही बनती थी। फिर देश के, दुनिया के सारे संतों के साथ, सारे शंकराचार्य, सारे सूफी संत, सारे यहाँ तक कि जैन धर्म के जितने भी धर्मागुरु हो सकते हैं, उन सब लोगों से हम लोगों ने संपर्क करके और एक माहौल बनाने का, विश्वास का एक माहौल बनाने की कोशिश किया। मैं कह सकता हूं कि छोटी छोटी अवधि में सरकारें रही। बीपी सिंह की सरकार के बाद चंद्रशेखर की सरकार आई। वो ज़्यादा एक तो अहम था कि कांग्रेस पार्टी और चंद्रशेखर मिलकर सरकार था, कांग्रेस की सरकार। तो ऐसे स्थिति में पहले गैर कांग्रेसी पार्टियों के साथ समर्थन था, फिर कांग्रेस का भी उसमें समर्थन मिला और उसमें हम लोगों ने बहुत सफलता पाई।
हमारा तरीका ये होता था कि डॉक्यूमेंटेशन पे बात करते थे, लॉजिक पे बात करते थे। हम कहते थे इमोशनल भाषण देना है तो बाहर बर करो, यहाँ पे हमसे सिर्फ लॉजिक, इतिहास, भूगोल, क्या उसका ज्योग्राफिकली क्या सच्चाई है, तो उसमें भी देश के बहुत नामी ग्रामी लोग दोनों तरफ के टीम में आते थे, दोनों तरफ के टीम। तीसरा, जब बीपी अरे ये नरसिम्हा राव जी की सरकार में फिर भी उन्होंने बुला के हमको कहा कि सबने कहा है, वाजपेयी जी ने भी कहा, सबने कि इसमें सुबोध जानते हैं, उन्हीं को लगाइए। वो भी फिर से रिज्यूम किया हमने ये वार्ता, और उसमें बहुत सफलता मिल रही थी क्योंकि कांग्रेस की सरकार थी वो और एक सक्षम सरकार थी। उसमें हमें याद है कि ये करीबन अगस्त सितंबर से शुरू हुआ वार्ता, 28 अक्टूबर 92 को विज्ञान भवन दिल्ली में हमारी वार्ता चल रही थी, विश्व हिंदू परिषद और बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी, ये दो पार्टी थे। उसी दिन हम लोग 3-4 बजे के करीब बैठक में ही थे, तो आया खबर कि धर्म संसद दिल्ली में कोई हुआ है, उन्होंने 6 दिसंबर के कार सेवा का तिथि घोषित किया है। तो ये बैठक कोलैप्स कर गया कि साहब आप यहाँ बैठे भी हैं और कार सेवा का भी डेट अनाउंस किए हैं। सरकार के भी नरसिम्हा राव ने भी हमसे कहा, उन्होंने भी कि साहब देखिए इन्होंने तो वो सारा वादा किया था कि ऐसा कुछ नहीं करेंगे। खैर कोलैप्स हो गया। फिर लास्ट उसी मीटिंग में हमने कहा कि अब बैठक नहीं होगी, 8 नवंबर का डेट हम दे रहे हैं कि आप जो भी डॉक्यूमेंटेशन जिसको अपने फेवर में देना है रिटर्न दीजिए, और वो डॉक्यूमेंटेशन आया और सब हमने होम मिनिस्ट्री को दे दिया, क्योंकि होम मिनिस्ट्री ही इसको मॉनिटर करता था। मेरा कहने मतलब है कि ये सारा डॉक्यूमेंटेशन तीन सरकारों का सुप्रीम कोर्ट में आधार बना जजमेंट का, जजमेंट का। अब मंदिर बनाने के लिए आप जानती हैं कि कब से कब तक लोगों ने, दुनिया भर में लोगों ने दान दिया। कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था कि राम अयोध्या में राममंदिर बन रहा है तो उसमें दान नहीं दिया हो। ये राम के नाम पे राजनीति कर रहे हैं लोग। मर्यादा पुरुषोत्तम राम को याद करते हैं, जो एक धोबी के सवाल उठाने पे सीता जी को, वो तो भगवान थे ना, उनको तो पता था सीता सावित्री है, निष्कलंक है, लेकिन मर्यादा को, राजा के मर्यादा पर कोई उंगली न उठाए, यहाँ तक कष्ट झेला दोनों ने। आप उनको चुनाव प्रचार का कैंपेन का पार्ट बना दिया है 22 तारीख। तो इसलिए लोगों के मन में भावना से जितना खेलना है खेल जाए, लेकिन फैक्चुअल तो यही है कि ये चुनाव प्रचार का काम कर रहे हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका। तो सुबोध कांत सहाय हमारे साथ थे और इनकी बातों को आपने सुना। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, शुक्रिया।